एक्सरसाइज च्छेपंड दो देखिए अब आज गुननखंड विदी द्वारा हमें क्या ग्याद करने घनमूल ग्याद करने ठीक है पुश्चन यही करा है अब आज गुननखंड विदी द्वारा क्या ग्याद सबसे पहले हम यह बता देता हूं नॉमा सवाल को बढ़ा आई है ना नॉमा जो नाइन सवाल है उसका हल देखिए कितना है सन कर्क है गया oni 1दन को कि कर दो दो कमैस में तो गदिनी वार गया अर्ट भार गया 8 तो आप भार गया यह पार एक गजया 2-8-16 यह यहां 0 और 2-8-16 फिर से 2 का देंगे 2-4-8 2-6 और 2-9-18 0 2-4-8 फिर से 2 का देंगे 2-4-2-1-2 और 2-9-18 2-5-10 2-4-4 अब फिर से 2 का देंगे यहां देखो 2-1-2 ठीक है और यहां पर एक का बचके एक में तो जाता नहीं है तो यहाँ जाएगी 0 अब हो गए 19 दो नाम 18 और 2 सत्य चौदे और 2 चीक बार है अब फिर से 2 का देंगे 2 पंजे 10 और 2 चौका 8 और 2 2 अठे 16 और 2 अठे 16 फिर से 2 का देंगे 2 दूनी 4, 2 सत्य चौदे 2 चौका 8 और 2 चौका 8 फिर से 2 का देंगे 2 एक हम 2 और 2 तिया 6 और 2 सत्य चौदे 2 दूनी 4 फिर से 2 का देते हम 2 चिक बार है और 2 अठे 16 और 2 चिकी 12 फिर से 2 का देंगे 2 तिया 6, 2 चौका 8 और 2 तिया 6 फिर से 2 का देते हैं तीन करेंगे तीन और चाहर साथ दस एक मिनट आप किस कर देंगे आप साथ कर देंगे इसमें ना साच्चों का 28 और साथ नाम 63 ठीक है फिर साथ का देंगे साथ बार और फिर साथ का देंगे एक बार ठीक है आप देखिए कितने जोड़े बने यहां देखा ज़रा यहां लिख रहे हूँ दो इंटू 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 दो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ और एक नो एक साथ इंटू साथ इंटू साथ आप यहां देखिए यहां से यह तीन का जोड़ा एक बन गया यहां से एक और तीन का बन गया यहां से एक और तीन का बन गया और यहां पर यह एक साथ का जोड़ा बन गया तो यहां से दो ले लेंगे यहां से दो ले लेंगे यहां से दो ले लेंगे और यहां से साथ तो कितना आंसर आएगा एक दो का दो तीन दो इंटू साथ तो आंसर कितना आएगा आठ साथ छपपन आठ साथ छपपन तो हम बोलेंगे कि इसका जो root cube है वो कितना आजाएगा तो यहाँ पर root cube लेते हैं root cube of 17 56 16 आंसर कितना आगया 56 ठीक है चाप लो हाँ जी यह देखो अहल साथ वे सवाल का अहल देखिए बागी कर लेना देखो फिर से वो ही गुनन खंड करेंगे इसके यहाँ लिख लीजिए 11 0 500 2 2 का दीजिए सबसे पहले 11 में कतनी बार जाएगा 5 बार एक बच गया 2 पंजे 10 2 दूनी 4 और 2 नाम 8 रहे और 2 चिंग 12 अब किसका जाएगा 2 का जाएगा 2 दूनी 4 और 2 सत्य चोदे और 2 चिंग 12 2 चोका 8 2 अठे 16 फिर से 2 का देंगे 2 एकम 2 2 ती अच्छे अब फिर से 2 का देंगे 2 ती अच्छे 2 चोका 8 और 2 पंजे 10 और 2 चिंग 12 अब किसका देंगे फिर से 2 का देंगे 3, 4, 5 3, 4, 5, 6 2 का देंगे देखो 2 एकम 2 2 सत्य चोदे 2 दूनी 4 2 अठे 16 फिर से 2 का देंगे 2 अठे 16 2 चिंग 12 2 चोका 8 फिर से 2 का देंगे 2 दूनी 4 2 ती अच्छे और 2 दूनी 4 2 चोका 8 अब फिर से 2 का देंगे 2 दूनी 4 2 एकम 2 और 2 चिंग 12 फिर से 2 का देंगे 2 एकम 2 0, 8 फिर से 2 का देंगे 5, 4 चौपन आ गया ना कि चौपन में 2 का देंगे कि तनी आजाएगा 2 7 3 का देंगे 9 बार प्र 3 का देंगे तीन बार और फिर तीन का देंगे 1 का देखो तो देखो कितनी गुनन फंट मानने एक बार को एक दो 34 पांच छे 7 8 9 10 11 12 तो लिंघ क्षूच करें तो तो 2 तो और तीं-टीं-टींग इन्टू दो इन्टू दो यह एक तीन का जोड़ा यहां से एक तीन का जोड़ा और यहां से भी एक तीन का जोड़ा बन गया? तो दीजिए तो यह आ जाएगा root cube of कितना है? 110502 तो इसका root cube आ जाएगा कितना आएगा? देखें एक बार निकाल में लो ओततर दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो इंटू तीन देखो दो दूनी चार दूनी आठ आठ दूनी सोला सोलती 48 ठीक है तो इसका रूट क्यों बागया 48 ठीक है अब तर लेना आप लगी चापना है पिल्कुल चापना है हाँ जी 6.2 का देखो दूसरा सवाल है सत और असत बताना है हमें अब सभी लोग किताब पर ध्यान दो और पढ़ो एक बार कतनों को किसी भी बिसम संक्या का घं》 सम होता है क्या बात स 도 Pittsburgh गलत बिसम संक्या का घं कभी भी सम नहीं होता जैसे 刚 cena एक बिसम संक्या है है के नहीं इसoff हम घं करते है तो कितना आएगा तीन इंटू दिीन इंटू दीन और यह answer कितना आएगा 27 तो क्या यह sum है 27 नहीं तो यह कथन कैसा है असत है तो पहला वाला क्या है असत यहाँ असत लिखना है जी सत असत लिखना है सेकंड वाला देखिए एक पूर्ण गन दो सुन्यों पर समाप्त नहीं होती सही बात है यह तो यह बात कैसी है सत बात है दो सुन्यों पर समाप्त नहीं होती तीनों पर होती है ना तो पूर्ण गम दो सुन्यों पर समाप्त नहीं होती यह सत है तीक है अगला प्रेशन देखिए यदि किसी संक्या का बर्ग पांच पर समाप्त होता है जैसे मालो एक संक्या लेते हैं एक्जामपल के लिए पंद्रे लेते हैं तो पंद्रे का अगर स्क्वाइर करेंगे तो पंद्रे का स्क्वाइर होता है दो सौ पच्चीस होता है तो ये किस पर समाप्त हो रहा है कह रहा है कि यदि किसी संक्या का बर्ग पाँच पर समाप्त होता है यह मैंने एक संक्या लिए और इसका बर गया पाँच पर समाप्त होता है ठीक है तो इसका घन 25 पर समाप्त होता है तो कि यह बात देखते हैं तो 25 का पंद्रे का घन करते हैं तो कितना आएगा 33 75 तो ये तो 25 पर समाप्त नहीं हुआ इसका मतलब ये बात कैसी है असत्य असत्य बात है अब यहाँ देखिए चौथा बाला देखिए ऐसा कोई पूर्ण घंड नहीं है जो 8 पर समाप्त होता है ये तो गलत बात है 8 पर समाप्त होता है दो का है ना दो का अगर हम गन करेंगे तो किस पर समाप्त होगा आठ पर ठीक है तो दो का यानि एकाई अंक क्या है दो है तो वो आठ पर ही समाप्त होगा तो ये बात कैसी है असत तो ये चोथा वाला सवाल पॉइंट कैसा है असत चोथा वाला क्या है असत अगला देखिए पांचवा दो अंकों की संख्या का घन तीन अंकों वाली संख्या हो सकती है गलत बात है नहीं हो सकती है ना यानि सबसे चोटी दो अंकों वाली संख्या अगर हम देखें तो दस है इसका अगर हम घन करेंगे तो एक हजार प्राप्त होगा हमें जो चार अंक है इसमें इसका म अंकों की संख्या के घंड में साथ या अधिक अंक हो सकते हैं नहीं हो सकते दो अंकों की संख्या में साथ अंक नहीं होते हैं ना दो अंकों की संख्या उसमें साथ अंक हो सकते हैं क्या कि यहां देखिये अभी हमने वो देखा था कितने वाली संक्या का गन एक वाली संक्या हो सथी है ऐसा ही वात है एक का घन एक होगा है ना तो एक का घं कितना होगा एक ही होगा ठीक है तो यह सत्य है क्या यह सत्य है तो एक्सरसाइज 6.2 यहीं पर खतम हुई और पूरी जो एक्सरसाइज है हमारी घंत था गनमूर यहाँ पर खतम हो गई अब अगिक्षट अगली एक्सरसाइज अब नेक्सरसाइज अब सुरू करएंगे खीक है और हाँ अगर जोлекले पेडिक kicked कर रहे हो चैनल को सिस्क्राइब कर ले बाकी मिलते हैं इस द Fe do